हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, अगर आपका GST नंबर कैंसिल हो गया है और आप अपना बिज़नेस कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। आप अपना GST नंबर रिवोक करा सकते हैं और ये काम आपको करना है किस डेट तक, तो आपके साथ मैं इस वीडियो में करने वाली हूँ डिस्कस। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी IMPORTANT ALERTS और अलर्ट्स आपको मिलते रहें। तो ये मैंने आपके सामने ओपन की है thirty nine GST council meeting की प्रेस रिलीज़। यहाँ पे उन्होंने आपको एक वन टाइम अपॉर्चुनिटी दी है अपने CANCELLED GST नंबर को रिवोक कराने की, where registration have been cancelled till fourteenth March 2020। अगर आपका GST नंबर कैंसिल हो गया है 14 मार्च 2020 से पहले, application for revocation of cancellation of registration can be filled up to 30 जून 2020 तक। और आप अपना जो GST नंबर है वो दोबारा से चालू कराना चाहते हैं तो जो एप्लीकेशन रिवोकेशन के लिए जो एप्लीकेशन फ़ाइल होती है वो आपको फ़ाइल करनी है 30 जून 2020 तक। तो ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी आपको दी जा रही है 30 जून 2020 तक। और जैसा कि जून मंथ अब स्टार्ट हो गया है तो आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा है। अगर आप अपना बिज़नेस कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप अपनी एप्लीकेशन जो है वो फ़ाइल कर दीजिए। साथ ही साथ आपको ये भी बताना चाहूँगी कि अगर आपका GST नंबर कैंसिल हो जाता है तो आप आईटीसी क्लेम नहीं कर सकते हैं, आप टैक्स इनवॉइस नहीं काट सकते हैं, लेकिन आपकी जो लाइबिलिटी है, आपकी जो लाइबिलिटी है वो आपकी रहती है। भले ही आप वो किसी से चार्ज नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप GST में रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल हैं एंड जस्ट बिकॉज आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है, दैट डजेंट मीन कि आपकी लाइबिलिटी ख़त्म हो गई है। आपकी GST के अंदर जो लाइबिलिटी है वो बनी रहती है, वो आपको अपनी पॉकेट से पे करनी होती है। तो इन सभी चीज़ों से बचने के लिए आप जो है अपने GST नंबर को दोबारा से रिवोक करा सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट है 30 जून 2020। तो इस इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ अब मैं ये वीडियो कर रही हूँ close. Thank you for watching.